प्रेस के हमारे मित्रों आप साब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आपने इतना समर्थन इस यात्रा को दिया इतनी मड़त की इतनी शक्ती आपने हमे दी इसके यह मैं सबसे धन्यवाद करना चाहता हूँ दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ इस यात्रा का लक्ष भारत गो जोडने का है जब हमने यह शुरू किया कन्या कुमारी में यात्रा शुरू की तो मैं सोच रहा था कि नफरत को मिटाने की जरूरत है और मेरे दिमाग में था कि इस देश में सब जगे नफरत पहली हुई है मगर जब मैंने चलना शुरू किया तो सच्चाई बिलकुल अलग थी मैंने मीडिया के बारे में कहा शुरू आट में कहा कि हमारे दोस्त हैं मगर हमारी बाट TV पर कमी नहीं दिखाते हैं और वो तो तब भी ठीक है फमारी बात नहीं होटाएं तो ठीक है कोई प्रोबलम नहीं है मगर यें और काम करते हैं इनकी गलती नहीं है देखें ये जो यहां कड़े हैं इन से गुस्ता मत होई है इनकी गलती नहीं है कि जानते लगान लगी हुई है पीचे से लगान लगी हुई है मगर इनके जो चैनल है ये भी नफरत फैलाने का काम करते हैं 24 घंटा 24 घंटा हिंदू-मुस्लिम, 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 हिंदू-मुस्लिम यह सचाई नहीं है भाईयों मैंनो मैं चला हूँ कन्या कुमारी से यहां तक यह सचाई नहीं है यह मीडिया में चलाया जाता है, फ्यलाया जाता है यह देश एक है इन सडकों पे लाकों लोगों से मिला हूँ सारे के सारे एक दूसरे से महबत करते हैं प्यार करते हैं गले लगते हैं तो सवाल उफ्ता है क्योंकि ये नहीं कर रहे हैं इनके पीछे जो शक्ती है इनके पीछे जो शक्ती है वो कर रही है तो सवाल उसता है ये क्यों हो रहा है जब सच्चाई ये है कि देश का आम नागरिक चाहिए हिंदू हो, मुस्लिम हो, सीख हो, इसाई हो किसी भी जाट का हो वो एक दूसरे से प्यार करता है, महबत करता है एक दूसरे की हिज़त करता है नब प्रश्चिशद लोग इस देश के एक दूसरे से प्यार करते हैं, महबत करते हैं, इज़त करते हैं देखिए मेरे सामने ये देखिए घूम के देखिए ये जैन मंदिर है गुर्दवारा है मंदिर है मस्जिद है ये हिंदूस्तान यह सचाई है हिंदुस्तान की और यह नई बात नहीं है यह हजारों साल से इस देश की सचाई है प्यार से यह देश मिलकर एक साथ रहा है तो सवाल उठता है यह जो मीडिया के लोग है यह नहीं जो इनके पीछे हैं यह नफरत क्यों पहलाना चाहते हैं आपने कभी पूछे आपने आपसे कि मीडिया 24 घंटा कभी कभी मुपत की बात नहीं करेंगे कभी आपने देखी है कभी टीवी पर देखा कि देखो एक हिंदुस्तानी दूसरा हिंदुस्तानी से गले लग गया कभी देखा कभी नहीं देखेगा सही बात है न सही बात कभी नहीं देखेगा इसका कारण है भाई और बेहनो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आप में से किसी का कभी जेब काटा गया है आपका जेब काटा गया आपका जेब काटा गया तो जब जेब काटा जाता है आपका काटा गया ना तो जब कोई आपका जेब काटता है तो वो क्या करता है सबसे पहले उज़े क्या करना पड़ता है नहीं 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 ब्लेड तो बाद में आता है मगद पहले क्या करता है पहले वो आपके ध्यान को इधर करता है आपके ध्यान को बेकर उधर ले जाता है भाई और बेनो ये जो करा जा रहा है आपके ध्यान को हटाने के लिए किया जा रहा है और ये 24 गंटा करते हैं और फिर आपकी जेब काटी जाती है बढ़िया बढ़िया क्योंकि सच्चाई है 24 गटा हिंदू-मुस्लिम-हिंदू-मुस्लिम-हिंदू-मुस्लिम और पिर जो भी आपका पैसा है किसानों का मज़दूरों का आपके एरपॉर्ट आपके पॉर्ट आपकी सड़के सिदा किसके जेब में इनके मालिक के जेब इनको कौन चलते है नाम बताओ देखो सब जानते है पूरा हिंदूस्तान जानता है भाईयों और बहनों ये नरेंद्र मोदी जी की सरकार नहीं है ये अंबानी अदानी की सरकार है ये सच्चाई है और ये पूरा पूरा लक्ष इनका आपके ध्यान को मैं 2800 किलो मिटर चला हूँ 2800 मुझे कहीं नफरण नहीं दिखी कहीं इंसा नहीं दिखी कहीं मारपीट नहीं दिखी मगर जब मैं इनका टेलिविजन कुलता हूँ 24 गंटे मुझे मारपीट इंसा नफरण दिखाई देती है क्यूं? क्योंकि यह आपका ध्यान इदर से उदर ले जाना चाहते है जो सच्चे मुद्धे हैं उस पे आपका ध्यान गलती से ना चला जाए जैसे जब कोई आपकी जेब काटता है वो चाहता है कि आपका ध्यान आपके जेब गलती से भी ना चला जाए यह हो रहा है इस देश में तो आपका ध्यान कहां जाना चाहिए मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आपका ध्यान जो हिंदोस्तान के युवा हैं उनकी ओर जाना चाहिए आप किसी भी युवा से पूछ लीजिये वो आपको बताएगा मैंने एंजिनियरिंग की मैं डॉक्टर बनने के लिए पढ़ा मैंने आई एस के लिए तियारी की मैं जज बनने की कोशिश कर रहा था पूछो क्या किया पढ़ाई की कितने साल की स्कूल कॉलिज युनिवर्सिटी सब पढ़ लिए और फिर क्या हुआ क्यों आई मैं आपको बताता हूँ और जो हमारे छोटे वी अपारी है जो स्मॉल और मीडियम बिजनिस चलाते है आप अच्छी तरह सुनिए क्योंकि आप इस देश के भविश्य हो अगर इस देश को कोई रोजगार दे सकता है तो इस देश का किसान और ये जो छोटे वी अपारी है और स्मॉल और मीडियम बिजनिसे चलाते हैं ये लोग है क्यों क्योंकि ये लाकों है ये लाकों में है और कोई सौ लोगों को रोजगार देता है कोई पाच्सो को देता है कोई हजार को देता है कोई 25 को देता है कोई 35 को देता है और ये लोग देश को रोजगार देते है अब इनकी बात करते है ये 24 घंटे लगे रहते है बैंक के दर्वाजे इनके लिए बंद होते है हिंदुस्तान के 2-3 अरब पतियों को एक लाग करोड दो लाग करोड तीन लाग करोड ऐसे दिया जाता है ये बैंक के सामने जाते हैं इनको धकेल के निकाल दिया जाता है अब क्या ठीक है बैंक का पैसा नहीं दिये तब भी मानली बात तब भी मानली बात मगर फिर क्या किया फिर प्रधान मंत्री ने नोट बंदी की और प्रधान मंत्री ने गलत GST लागू की भायों और वेनों ये पॉलिसी नहीं है ये हत्यार है छोटे विअपारियों को स्मॉल और मीडियम बिजिनस वालों को और किसानों को मारने के हज़कार हैं ये और जब इन्होंने ये काम किया तो देश के जो युवा है उनको रोजगार नहीं मिल सकता सवाल नहीं उठता क्योंकि जो रोजगार देने वाले हैं उनकी भीके हड़ी आपने तोड़ दी किसके लिए तोड़ी किसके लिए तोड़ी इनके जो मालिक है उनके लिए तोड़ी गेम को सब्जो अब देखिए अब आगे चलते हैं युवाउ की बात की स्मॉलर मीडियम बिस्नेस वालों की बात की दुकंदारों की बात की अब सडकों पे मुझे हजारों किसान मिले है एक सेकंड में पहचार लेता हूँ जैसे ही हाथ मिलाता हूँ समझ आ जाता है ये मज़ूर है या ये किसान है हाथ से पता लग जाता है छिले हुए हाथ होते हैं अच्छा एक और सवाल है जो मैं सोच रहा हूँ प्रेस वाले ने मुझे पूछा प्रेस वाले ने मुझे पूछा क्या आपको ठंड़ी लगती और मैंने सोचा ये मुझे से पूछ रहे हैं मैं हिंदुस्तान के किसान से की नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के मज़ूर से क्यों नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के गरीब बच्चों से क्यों नहीं पूछते फिर कहते देखो अठाइस सो किलोमेटर चली कोई बड़ी बात नहीं है पूरा हिंदुस्तान चलता है जिंदगी भर चलता है किसान चलता है मजदूर चलता है फैक्टरी में जो काम करते हो चलते हैं तो हमने ये कोई बड़ा काम नहीं किया बाइए और बैने ये पूरा हिंदुस्तान करता है रोज करता है हम 800 किलोमेटर चलते किसान शायद जिन्दगी में 10,000, 15,000, 20,000 चल लेता है तो मैं चाहता हूँ कि ध्यान सही चगे जाए अब बीजेपी ने धर्म की बात उठाई है हिंदू धर्म की बात करते हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ हिंदू धर्म में कहां लिखा है कि गरीबों को कमजोर लोगों को कुछलना चाहिए कहां लिखा है कहां लिखा है कि कमजोर लोगों को मारना चाहिए कहां लिखा है मुझे बताओ मैंने तो कही नहीं पड़ा मैंने गीता पड़ी है, उपनिशक पड़े है कहीं ने पड़ा मैंने आपने पड़ा था ही गले लगाने की बात होती है अच्छा ठीक है देखिए अब यह लोग देश में डर फ़ला रहे हैं नत्रत में ही दिखी बगर डर दिखा किसके दिल में डर? किसान के दिल में युवाओ के दिल में छोटे दुकानदारों के दिल में स्मॉल और मीडियम बिजनस जो चलाते हैं उनके दिल में मताओ बेहनों के दिल में मुझसे कहती है राउली बीजेपी की सरकार में हम तो सरक पर रहे हैं तो शिव जी कहते हैं हिंदू धर्म कहता है डरो मत और ये लोग 24 घंटा इस देश में डर फैलाने की कोशिश करते हैं अच्छा एक और मज़े की बात बताता हूँ आपको मैं सोच रहा था आपने ये यात्रा देखी होगी इसमें आपको हिंसा दिखी नहीं नहीं दिखी किसी ने किसी को मारा किसी ने गाली दी आपने इसमें नफरत देखी बिल्कुल नहीं इसमें किसी ने ये पूचा भईया तुम्हारा धर्म क्या है किसी ने का भई तुम हिंदू हो मुसल्मान हो, सिक हो, हिसाई हो, क्या हो किसी ने ये पूचा तुस्त्री हो या पुरुष हो किसे नहीं यह पूचा तुम्हारी क्या जात है बिल्कुल नहीं कपड़े भी नहीं पूचे कपड़े भी नहीं पूचे अच्छा इसमें आपने देखा होगा पता नहीं आपने देखा या नहीं इसमें कुट्टे भी आए कुट्टे भी आए इसमें कुट्टे आए और आपने अगर आप टीवी देख रहे होते हैं आपने किसी देखे होगी कुट्टे को किसी ने नहीं मारा किसी ने नहीं मारा इसमें गाई भी आई बहस भी आए सुर भी आए मैंने देखा वो तो सब जानवर आए सब लोग आए और यहाँ पे कोई नफरत नहीं थी जैसा हमारा हिंदुस्तान है वैसे ही यात्रा है कोई नफरत नहीं, कोई हिंसा नहीं कोई गलत सवाँ नहीं कभी कभी कोई गिर जाता जैसे हमारे हरियाना के PCC गिरे, ध्राम से गिरे केरला के सब नेता गिर गए एक सेकंड में लोग उनको उठा लेते थे एक सेकंड में टाइम नहीं लगता था यह है हिंदुस्तान नहीं देखे, मैं मैं आपको एक बात बताता हूँ सच्चा ही समझनी होगी सच्चा ही यह है कि जैसे इन पर लगाम लगी हुई है वैसे इंदुस्तान के प्रधान मंत्री पे भी लगाम लगी हुई है उनकी गलती नहीं है, वो समाल नहीं पा रहे हैं कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, उनको कंट्रोल कर दिया है नहीं, मैं सच बोल रहा हूँ क्योंकि आप देखिए एरपोर्ट भी उनके पोर्ट भी उनके एग्रिकल्चर के स्टॉरिज डिपो भी उनके और क्या उनका लाल किला भी उनका सारे के सारे पुब्लिक सेक्टर की कंपनिया उनकी और क्या उनका रेलवेज उनकी अभी भाईयों बहनों ताज महल भी चला जाएगा सब कुछ उनका तो यह देश की सचाई है हाईवे भी उनके सिलफोन भी उनके मगर सचाई हमारी आप देखिए मैं आपको बताता हूँ आपको मैं बताता हूँ अपनी कहानी बताता हूँ जब मैं राजनेती में आया 2004 में आया हमारी सरकार थी चुनाव जीते थे और यह प्रेस वाले 24 घंटा मेरी प्रेशंसा करते थे 24 घंटा 24 घंटा राहूल गांदी राहूल गांदी राहूल गांदी राहूल गांदी फिर मैंने क्या किया मैं चला गए बता परसॉल नहीं सुनो आपको समझना है यह है क्या मैं बता परसॉल गया और मैंने किसानों का जमीन का मामला है उसको छेड़ दिया और भाई और बेहनों जैसे ही मैंने किसानों का जमीन का मामला छेड़ा वैसे यह मेरे पीछे पढ़ गया उसके बाद जमीन अधिकरन बिल बट्टा परजोल के बाद जमीन अधिकरन बिल लाया कॉंग्रेस की सरकार लाई उसके बाद तो पूरा फूल टाइम 24 गंटा पीछे पढ़ गए प्रधान मंत्री जी ने बीजेपी ने मैं आपको सच्चाई के बारे मैं बता चाह रहा हूँ प्रधान मंत्री ने बीजेपी ने हजारों करोड रुपए लगा दिये मेरी शवी को खराब करने में हजारों करोड रुपए और आपने देखा होगा मैंने एक सब नहीं बोला बिलकुल चुप बिलकुल चुप मैंने एक सब नहीं बोला यह गल्ट बोल रहे है यह ठीक नहीं है ना मैं बिलकुल चुप चुप क्योंकि मैंने कहा चलो देखता हूँ कितना दम है पूरी के पूरी यह मीडिया लग गई वाट्सैप पे लगाया फेस्बुक पे लगाया सब जगे 24 घंटा राहूल गांदी के बारे में कुछ नहीं बोला मैंने पूरे देश में फेला दिया और फिर एक महिने मैंने आपको सचाई दिखा दी और पूरा पूरा खतम देखो सचाई कैसे काम करती है सचाई को छुपाया नहीं जा सकता है कही न कहीं से सचाई बहार आ जाती है और यह यात्रा हिंदुस्तान को जोडने की है क्यों कि इस नफरत से इस दर से हमारे प्यारे देश को नुक्सान हो रहा है यह सचाई है और इसलिए हमने यह यात्रा कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक शुरू की है और यह जो हमारा तिनंगा है इसको हम स्रीनगर में जाके वहाँ पे लेराएंगे और आप में से हजारों लोग हमारे साथ चलोगे हजारों लोग चलोगे तो बाई और मेहनों देखिए सचा मुकाबला दुन्या में सचा मुकाबला चाइना और हिंदुस्तान के बीच में है ठीक है चाइना ने 2000 स्क्वेर किलोमेटर हमारी जमीन ले ली है प्रजान मंत्री जी कहते है कि हमारे बॉर्डर के अंदर कोई नहीं आया तो भाईया प्रजान मंत्री जी अगर कोई नहीं आया तो हमारी सेना उनकी सेना के एक साथ 21 बार क्यों बात कर रही है और हमारे जो सेना के लोग है हमारे डिफेंस पॉर्सिस के लोग है वो क्यों कह रहे है कि चाइना ने हमारी जमीन ले ली है मगर देखिए कॉम्पेटिशन आर्थिक है मुकाबला आर्थिक है यह आपके जो सैल फॉन है यह आपके जो स्ट है जूते है इसके पीछे आप देखिए पैसवालों के जो कैमरा है इसके पीछे देखिए उसके पीछे आपको लेका देखेगा मैन इन चाइना हमें शर्ट के पीछे, सेल फोन के पीछे, जूतों के नीचे Made in India लिखना है और एक ऐसा दिन आना चाहिए जब चाहिए में कोई युवा नई जूते खरीदे, उसके नीचे देखे Made in New Delhi India ये हिंदुस्तान चाहिए इसी से हमारे युवा को रोजगार मिलेगा तो ये, ये करना ही पड़ेगा चो इसनी है और ये हम करके दिखा देंगे ये देश कर सकता है करके दिखा सकता है आप, आप सबने इतना प्यार दिया आपने इतना प्यार दिया मैंने वाशन में राजस्तान में कहा था आपके नफरत के बाजार में हम महबत की दुकान खोलेंगे आपने लाखों दुकाने खोल दी हैं आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्ता जैहित